हेलो, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात मेरे शेर और शेरनियों। में आ चुका हूं आपके बीच में आपके ज्ञान को अपडेट करने के लिए और अपने सिलेक्शन की तरफ एक कदम आगे बढ़ाने के लिए। मेरे प्यारे साथियों, याद होगा आपको रिवीजन का मतलब क्या है। रिवीजन का मतलब है मेरे प्यारे साथियों क्या करना, हाँ, फ्यूचर का विजन तैयार करना। और ये जो फ्यूचर का जो विजन होगा, याद रखना भविष्य की तैयारी हमेशा वर्तमान में होती है। वर्तमान में आप जितना अच्छा करोगे फ्यूचर उतना ही बेहतर होगा। जो जा चुका है दोस्तों उसका कोई मतलब नहीं है, वो जा चुका है, उससे कुछ सीखिए। और जो आने वाला है दोस्तों उसका पता नहीं वो कब आएगा। हमारे हाथ में केवल वर्तमान है, हमें जो करना है वो आज करना है। और दोस्तों हमारी तकदीर की लकीरों के आगे भगवान ने उंगलियां दी हैं और उन उंगलियों का एक ही उद्देश्य है कि मेरे प्यारे साथियों पकड़िए पेन और रच दीजिए, रच दीजिए क्या, इतिहास रच दीजिए। और आइए इस इतिहास रचने में दोस्तों आज का पहला पेज हम लिखते हैं एक साथ मिलकर के, जिसमें मैं आपको कुछ फूल पत्ती वाले सवाल कराऊंगा जिनका संबंध त्यागपत्र, इस्तीफा और निधन से होगा। सवाल ऐसे निश्चित आते हैं एग्जाम के अंदर दोस्तों, क्योंकि ये जो सीरीज है वो सफलता के लिए क्या है, संग जारी है। और ये जो संघर्ष है दोस्तों ये कोविड नाइन्टीन के खिलाफ भी है और किसके खिलाफ भी है, हमारी परीक्षा के खिलाफ भी है। अब की बार धज्जियां उड़ानी है और याद रखना है बात को, जब तक मैं आपके साथ हूँ दोस्तों तब तक तो मैं आपको हारने दूंगा भी नहीं, क्योंकि हारा वही है जो लड़ा नहीं है। और आप तो मेरे क्या हो, योद्धा हो मेरे दोस्तों, और योद्धा कभी हार नहीं मानते। आइए प्यारे साथियों, आइए देखते हैं आज का मोटिवेशनल कोट जो आपको ऊर्जावान बनाएगा और पूरे दिन आपको चार्ज रखेगा। देखिए, कामयाबी का जुनून होना चाहिए, फिर मुश्किलों की क्या औकात है। कामयाबी का क्या होना चाहिए, आपके अंदर एक जुनून होना चाहिए, हौसले आपके इतने मजबूत होने चाहिए कि आने दो मुश्किलों को, सबकी धज्जियां उड़ानी है मेरे दोस्तों। ये जो हौसले हैं ये माचिस की तीली हैं, और याद रखना जब ये माचिस की तीली आग सुलगाएगी तो मुश्किलों की धज्जियां उड़नी तय है मेरे दोस्त साथियों। बस याद रखना, अपने अंदर जुनून होना चाहिए, मेहनत करने की आपके अंदर इच्छा होनी चाहिए, और जब ये दोनों चीज़ें दोस्तों एक सही डायरेक्शन में चलती हैं तो याद रखना कोई भी लक्ष्य आपकी जिद से बड़ा नहीं है, और हारा वही है जो लड़ा नहीं है। आपके अंदर जो ये खून दौड़ रहा है दोस्तों, इस खून में, इस खून में मैंने मिला दिया है क्या, जोश मिला दिया है, और ये जोश मुझे पता है कि आपको लक्ष्य की तरफ दुगनी तेजी से लेकर जाने वाला है। आइए प्यारे साथियों स्टार्ट करते हैं। आज का पहला सवाल देखते हैं। हाल ही में किस पूर्व नौसेना प्रमुख का निधन हो गया। मेरे प्यारे साथियों, सारे सवाल फूल पत्ती के हैं, आप देख रहे होंगे क्लास की जो क्वालिटी है वो क्या है, एकदम शत प्रतिशत आपके एग्जाम के अनुसार है। आइए देखिए किस पूर्व नौसेना प्रमुख का निधन हो गया। तो मेरे प्यारे साथियों, सुशील कुमार का हो गया है। किसका हो गया है? सुशील कुमार का हो गया है। अब आप मुझसे पूछोगे कि सर कि ये कितने वर्ष के थे, तो ये 79 वर्ष के थे। कितने वर्ष के थे ये? 79 वर्ष के थे। और ये कब नौसेना प्रमुख रहे थे? तो मेरे प्यारे साथियों, ये उन्नीस सौ अट्ठानवे से और 2001 के मध्य क्या रहे थे? भारत के नौसेना प्रमुख रहे थे। अब आप पूछोगे कि जो सुशील कुमार हैं, क्या कोई इनकी फेमस बात है? हाँ मेरे प्यारे साथियों, याद रखना इनकी एक फेमस बुक है और वो बुक कौन सी है? उस बुक का नाम है a prime minister to remember. क्या है मेरे प्यारे साथियों? A prime minister to remember. ये किसकी बुक है? ये बुक है सुशील कुमार की, जो भारत के पूर्व नौसेना प्रमुख रह चुके हैं। तो याद रखना इनका निधन हुआ इसलिए चर्चा में है। तो सुशील कुमार भारत के पूर्व नौसेना प्रमुख थे, 79 एज में इनका डेथ हो चुकी है। उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2001 के मध्य दोस्तों ये नौसेना प्रमुख रहे थे और a prime minister to remember इनकी बुक का नाम है। अब आपको कमेंट्स बॉक्स में बताना है कि जो नौसेना दिवस है, ये नौसेना दिवस कब बनाया जाता है। मेरे प्यारे साथियों, आपको ये कमेंट्स बॉक्स में बताना है। और याद रखना वर्तमान में कौन है नौसेना प्रमुख, तो अपने कौन? करमबीर भाई साहब हैं। कौन है मेरे दो साथियों? अपने जो करमबीर भाई साहब हैं वो क्या है? वो है वर्तमान में नौसेना प्रमुख। तो एडमिरल करमबीर सिंह जो हैं वो नौसेना प्रमुख हैं। आइए बढ़ते हैं दूसरे सवाल की ओर और, देखते हैं दोस्तों आज का दूसरा फूल पत्ती वाला सवाल कौन सा है। प्यारे साथियों देखिए, हाल ही में किस पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त का निधन हो गया? लगाइए फूल पत्तियां, बड़ा जबरदस्त सवाल है और आपके पेपर को गार्डन गार्डन कर देगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर दो, तो बताइए किनका निधन हुआ है? तो इसका सही आंसर है दोस्तों option number third, T N Seshan. हो सकता है कि जो क्लास है इसमें आपको सारे सवाल आते हों और या नहीं आते हों। अगर आपको आते हैं दोस्तों तो आपका रिवीजन होगा और साथ में आपको कोई ना कोई नया पॉइंट जरूर मिलेगा और इसके साथ में आपको एक सकारात्मक ऊर्जा का आपके अंदर संचार होगा। और जिनको नहीं आते हैं उनके लिए दोस्तों ये एक गोल्डन चांस है अपने इस वर्ष को भुनाने का और अब सफलता की ओर दोस्तों बढ़ने का। तो टी एन शेषन भाई साहब का निधन हो गया। इनके बारे में आपको एक खास बात बताऊं भाई लोगों, ध्यान रखना, टी एन शेषन ने एक बार कहा था कि I eat politician in breakfast, मैं नाश्ते में खाता हूं किसे?
पॉलिटिशियन जो है उनको मैं नाश्ते में खाता हूँ। आप समझ चुके होंगे दोस्तों कि इनका नाश्ता कितना भारी होता होगा। समझिए ये कितने भयंकर होंगे, कितने खतरनाक होंगे जो खुद कह रहे हैं कि मैं पॉलिटिशियन को नाश्ते में खाता हूँ। I eat politician in breakfast. अब देखिए दोस्तों, जो टी एन शेषन है ये भारत के कौन से नंबर के मुख्य चुनाव आयुक्त थे? तो याद रखना दसवें नंबर के से। कौन से नंबर के थे दोस्तों? दसवें नंबर के थे। और इनका कार्यकाल क्या है? इनका कार्यकाल है 1990 से उन्नीस सौ छियानवे। तो याद रखना है 1990 से 1996 के मध्य ये दोस्तों भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त रहे थे। और ये कौन से नंबर के थे? दसवें नंबर के थे। इनका निधन हो गया है अभी और 87 वर्ष की में, मात्र सत्तासी वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। और याद रखना मेरे प्यारे साथियों, अगर आपसे एक बड़ा महत्वपूर्ण सवाल है कि मतदान पहचान पत्र, कौन सा मतदान पहचान पत्र, जिसे हम क्या बोलते हैं, वोटर आईडी। ये जो वोटर आईडी दोस्तों स्टार्ट करी थी चुनाव के अंदर, वो स्टार्ट करने वाले भी कौन थे? वो थे टी एन शेषन। मतलब आप चुनाव देने, अगर आप वोटिंग करने जा रहे हो तो आपके पास क्या होना चाहिए? एक वोटर आईडी कार्ड होना चाहिए। और दोस्तों ये स्टार्ट करने वाले कौन थे? ये थे टी एन शेषन। अच्छा सवाल है, अच्छे से नोट करना, नोटबुक पेन उठा करके। मैं अब भी कह रहा हूँ दोस्तों, ये वो समय है जब आप लोगों से आगे निकल सकते हो, इसीलिए मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूँ और मुझे पूरी उम्मीद है कि जितनी मैं मेहनत कर रहा हूँ उससे डबल आप मेहनत करोगे। अगर मेरी बात सीधे दिल के अंदर उतर रही है तो अधिक से अधिक लोगों को जोड़ना है दोस्तों, अधिक से अधिक लोगों को शेयर कीजिए, जिसको ज़रूरत है उसको खुद बताइए। और दोस्तों पसंद आए तो हमारी टीम के लिए आपको मोटिवेट करना है, लाइक करना है। अगला क्वेश्चन देखिए कि आपसे अगर पूछ ले कि भाई वर्तमान में कौन है, तो वर्तमान में है सुनील अरोड़ा। अब ये चारों दोस्तों नाम सुनिएगा आराम से, ये चारों नाम इंपॉर्टेंट हैं। वर्तमान में कौन है, तो वर्तमान में दोस्तों मुख्य चुनाव आयुक्त हैं भारत के सुनील अरोड़ा। पहले नंबर के कौन थे? पहले नंबर के थे सुकुमार सेन। कौन थे? सुकुमार सेन थे। और मेरे प्यारे साथियों वर्तमान में सुनील अरोड़ा हैं। और ये दिन कौन सा याद है आपको? 25 जनवरी। इसी दिन हम बनाते हैं कौन सा? मतदाता दिवस, वोटर्स डे मनाते हैं, क्योंकि इसी दिन चुनाव आयोग की स्थापना हुई थी। और मेरे प्यारे साथियों आपको पता है 25 जनवरी 1950, वो दिन कौन सा था? 25 जनवरी 1950 का दिन था। आइए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन की ओर। और देखिए मेरे दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन क्या है? हाल ही में 6 जनवरी 2020 को लोकपाल से इस्तीफा देने वाले न्यायाधीश कौन थे? अच्छा सवाल है दोस्तों, लोकपाल संस्था है, ये बड़ी चर्चा का विषय है। आपको एक सवाल क्लियर कर दूं, अधिकतर लोगों को ऐसा लगता है कि जो लोकपाल है वो एक व्यक्ति है। मेरे प्यारे दोस्तों, शेर और शेरनियों, लाडलों, लोकपाल एक व्यक्ति नहीं है, इसको याद रखना। लोकपाल क्या है? लोकपाल एक संस्था है। क्या है मेरे प्यारे साथियों? एक इंस्टीट्यूट है, एक संस्था है। इसका जो अध्यक्ष है वो है कौन? पीसी घोष, जिसे आप कहते हो ना भारत का पहला लोकपाल। मेरे दोस्तों ये सवाल ही क्या है? सवाल ही गलत है। भारत के पहले लोकपाल अध्यक्ष कौन है? तो वो है पिनाकी चंद्र घोष। कौन है? पिनाकी चंद्र घोष। अब ये चर्चा में क्यों आया? तो मेरे प्यारे साथियों 6 जनवरी 2020 को लोकपाल से एक सदस्य ने इस्तीफा दे दिया जिसका नाम था डी बी भोसले। क्या नाम है? D B Bhosle. इन भोसले भाई साहब ने क्यों दिया इस्तीफा? तो मेरे प्यारे साथियों कारण बताया है निजी कारण। कौन सा कारण है? निजी कारण था। पहली बात तो ये डीबी का मतलब क्या है? डीबी का मतलब है दोस्तों दिलीप बाबा। क्या नाम है? दिलीप बाबा साहेब। तो दिलीप बाबा साहेब भोसले दोस्तों ये है कौन? डीबी भोसले। अब आप पूछोगे कि ये जो लोकपाल के सदस्य हैं इनका कार्यकाल कितना होता है? मेरे प्यारे साथियों पाँच वर्ष या फिर सत्तर वर्ष। तो लोकपाल के लिए क्या कार्यकाल है? पाँच वर्ष का कार्यकाल या सत्तर वर्ष की आयु, दोनों में से जो भी पहले होगी वही दोस्तों पर्याप्त होगी। अब देखिए और नाम भी आपके सामने, इन नामों का परिचय आपको होना जरूरी है। शरद अरविंद बोबड़े, ये बोबड़े भाई साहब आपको मैंने कल पढ़ाया था, ये भारत के सैंतालीसवें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं। भारत के सैंतालीसवें मुख्य न्यायाधीश हैं कौन? शरद अरविंद बोबड़े भाई साहब। और इससे पहले कौन थे? इससे पहले थे मेरे दोस्तों रंजन गोगोई भाई साहब। कौन थे? रंजन गोगोई भाई साहब थे। और पीसी घोष तो मैंने आपको बताया जो लोकपाल संस्था है इसके जो अध्यक्ष हैं, जिन्हें हम भारत का पहला लोकपाल कहते हैं, वो हैं पिनाकी चंद्र घोष। तो जस्टिस पिनाकी चंद्र घोष भारत के पहले लोकपाल अध्यक्ष हैं। और इसका काम क्या है दोस्तों? इसका काम है सिविल सर्विस के अंदर भ्रष्टाचार को कम करना। किसे कम करना? जो भ्रष्टाचार की जो शिकायतें हैं दोस्तों उनकी सुनवाई करना और भ्रष्टाचार को कम करना इसका मेन उद्देश्य है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। और क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है दोस्तों? ऐसे सवाल अक्सर देखे जाते हैं आपके एग्जाम पेपर के अंदर। और याद रखना दोस्तों, ये जो एग्जाम बनाने वाले हैं वो सभी फूल पत्ती वाली क्लास का आनंद ले रहे हैं, तो इसलिए आप भी उनसे एक कदम आगे चलिए। और याद रखना मेरे दोस्तों, जिस दिन आप एक कदम पीछे हटाओगे तो मैं समझ जाऊंगा कि अब आप झपट्टा मारने के लिए क्या हो, तैयार हो। तो मेरे शेर और शेरनियों, एक बात याद रखना, ये जो मोटिवेशन है इसका एकमात्र उद्देश्य है दोस्तों क्या, कि आपका स्टार्ट बटन मैं दबा सकूँ। जिस प्रकार एक गाड़ी के अंदर स्टार्ट बटन होता है, ऐसे ही मोटिवेशन होता है। आपने कल देखा होगा कि हर किसी ने दिए जला करके अपने अंदर एक सकारात्मक ऊर्जा का संचार किया। मेरे दोस्तों, उसका क्या वैज्ञानिक फ़ायदा है, हमें इससे कोई मतलब नहीं है। हमें ये देखना है कि क्या इससे कोई बदलाव आया हमारे अंदर, क्या इससे हमारे अंदर कोई सकारात्मक ऊर्जा की अलग जगी, क्या इससे ये पता लगा कि सिकंदर भी भारत हारा, सिकंदर भी भारत में ही हारा था और कोविड नाइन्टीन भी कहाँ, भारत में ही हारेगा। तो मेरे दोस्तों, सकारात्मक ऊर्जा का अपने अंदर संचार कीजिए और ध्यान रखना, ये जो दो मिनट का मोटिवेशन होता है ना, वो आपको 18 मिनट जो और आने वाली है उनके लिए आपको तैयार करता है, आपको फूंक फूंक कर फौलाद की तरह बना देगा। और ये जो फौलाद है दोस्तों, इस फौलाद के आगे परीक्षा तो एक क्या है, छोटी सी चींटी के समान है। आइए क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। हाल ही में 26 नवंबर 2019 को दिल का दौरा पड़ने से सुधीर धर का निधन हो गया। इनका संबंध किस क्षेत्र से है? तो नाम क्या है? सुधीर धर। मेरे दोस्तों, इनका संबंध है कार्टूनिस्ट। ये क्या थे? एक कार्टूनिस्ट थे, फेमस हिंदुस्तान टाइम्स के। कहाँ के थे? हिंदुस्तान टाइम्स अखबार में इनके कार्टून आते रहते थे। तो अच्छा क्वेश्चन है, सीधा पूछेगा, सीधा आपको आंसर देना है। अब करते हैं क्वेश्चन का पोस्टमार्टम। देखिए 26 नवंबर याद है मेरे दोस्तों, 26 नवंबर क्यों फेमस है? क्योंकि 26 नवंबर को ही एक दिवस बनाते हैं और उसका नाम है संविधान दिवस। कौन सा दिवस है? संविधान दिवस। क्योंकि आपको याद होगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास इस दिन हमारा संविधान, विश्व का सबसे खूबसूरत दस्तावेज हमारा संविधान बनकर तैयार हो गया था। और मेरे दोस्तों, ये लागू तो 26 जनवरी 1950 से हुआ, लेकिन बनकर तैयार हुआ 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। इसलिए 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास के बाद से ही दोस्तों हमने तय किया क्या कि 26 नवंबर को हम क्या बनाएंगे, विधि दिवस बनाएंगे, जो वर्तमान में किस नाम जाना जाता है, संविधान दिवस के नाम से जाना जाता है। तो अच्छा क्वेश्चन है, इसको याद रखना है। और सुधीर धर का संबंध किससे है? कार्टूनिस्ट से संबंध है इसका। अगला क्वेश्चन देखिए मेरे साथियों, क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर फाइव है, हाल ही में विश्व के सबसे बुजुर्ग प्रधानमंत्री ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है, निम्न में से कौन है? देखिए क्वेश्चन को किस प्रकार घुमा सकते हैं आप, इस पराकाष्ठा को समझ लीजिए मेरे साथ में। मेरे प्यारे साथियों, कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, दिल के अंदर बात होनी चाहिए, फिर वो किसी प्रकार आपसे घुमाकर पूछ ले, आप मतलब समझ जाओगे। तो मेरे साथियों इसका आंसर है महातिर मोहम्मद। क्या सही आंसर है इसका? महातिर मोहम्मद इसका सही आंसर है। अब आप मुझसे पूछोगे कि महातिर मोहम्मद कहाँ के प्रधानमंत्री थे? तो प्यारे लोगों, वो कहाँ के थे? वो थे मलेशिया के। कहाँ के थे?
मलेशिया के थे। हाँ, अब आया याद सर, आपने ये कल ही तो पढ़ाया था कि मलेशिया के महातिर मोहम्मद ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है और उसके स्थान पर कौन आ चुके हैं? उसके स्थान पर आ चुके हैं मोहिउद्दीन यासिन। कौन आ चुके हैं? मोहिउद्दीन यासिन। और इस्तीफा देने के कारण भी बताया था मैंने आपको, जो अनवर मियाँ है उन्होंने क्या कर दिया, उन्होंने कह दिया कि तलाक तलाक तलाक, अब हम आपके साथ गठबंधन नहीं रखेंगे। तो अनवर मियाँ ने दोस्तों गठबंधन तोड़ दिया और जैसे ही गठबंधन की गांठ खुली, हुआ क्या मेरे साथियों, महातिर मोहम्मद अल्पमत में आ गए तो उन्हें इस्तीफा देना पड़ा और मोहिउद्दीन यासिन की लग गई लॉटरी और ये बन गए क्या, प्रधानमंत्री। अब देखिए मेरे प्यारे साथियों, मलेशिया की राजधानी आप जानते हो क्या है, कुआलालंपुर। क्या है? कुआलालंपुर राजधानी है। और ये महातिर मोहम्मद मात्र चौरानवे वर्ष के थे। कितने के थे साथियों? मात्र चौरानवे वर्ष। हाँ, मात्र जरूर लगाना है आपको। और विश्व के सबसे बुजुर्ग प्रधानमंत्री थे कौन? महातिर मोहम्मद। अच्छा सवाल है, याद रखना, विश्व के सबसे बुजुर्ग प्रधानमंत्री थे महातिर मोहम्मद, जो मात्र 94 वर्ष के हैं। कितने के हैं? मात्र 94 वर्ष के हैं। आइए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ बढ़ते हैं। और क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है साथियों, हाल ही में कैलाश जोशी का निधन हो गया और ये किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं? बड़ा अच्छा सवाल है मेरे प्यारे साथियों, और मेरे साथ में मुझे उम्मीद है कि मेरे कुछ साथी उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ सभी राज्यों से जुड़े होंगे। तो आ जाइए मध्य प्रदेश वालों, तैयार हो जाइए, क्योंकि यह सवाल आपके एग्जाम में निश्चित पूछा जाने वाला सवाल है। फूल पत्ती तैयार रखिएगा दोस्तों और नोटबुक पेन उठा लीजिए। अगर आप यह सब सुनकर भी नोटबुक पेन नहीं उठा रहे हो तो दोस्तों इसमें गलती आपकी होगी, मेरी नहीं होगी। मैंने आपको चेताया था, मैंने आपको जगाया था, मैंने आपको उठा करके टेबल पर बैठाया था। अगर आप फिर भी नोटबुक पेन नहीं उठाते हो तो दोस्तों ये कर्म नहीं है, आपको कर्म करना है। और अगर कर्म करना है तो याद रखना मेरे प्यारे साथियों, खुद को आज से ही लगा दो, झोंक दो, सफलता के पीछे क्या कर दो, सिलेक्शन के पीछे पागल हो जाओ, जब भी सफलता आपको मिलेगी। आइए दोस्तों, मध्य प्रदेश क्या है, इसका सही आंसर है। ये कैलाश जोशी भाई साहब, आपको पता है, ये जो जोशी भाई साहब है ना, इनकी एक बड़ी महत्वपूर्ण उपलब्धि है कि ये पहले मध्य प्रदेश के पहले गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री थे। बड़ा अच्छा सवाल है, मध्य प्रदेश के पहले गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री अगर आपसे पूछ ले तो वो कौन थे? कैलाश जोशी थे। और याद रखना ये काल कौन सा था, ये समय था उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर का। तो कब रहे थे ये? 1977 से 1978 के बीच में दोस्तों ये मुख्यमंत्री रहे थे कहाँ के? मध्य प्रदेश के। अब आ जाइए साथियों, घूमने चलते हैं कहाँ पर? आपके अपने प्यारे मध्य प्रदेश के अंदर। पहली बात तो मध्य प्रदेश के बारे में आप जानते हो दोस्तों कि मध्य प्रदेश को हम क्या बोलते हैं? टाइगर स्टेट कहते हैं। क्या कहते हैं? टाइगर स्टेट कहते हैं। किसे मेरे साथियों? मध्य प्रदेश को। अगला क्वेश्चन क्या है? मध्य प्रदेश में दो राष्ट्रीय उद्यान जो बड़े फेमस हैं वो हैं कौन-कौन से? एक तो कान्हा है और एक पन्ना है। कौन सा है? कान्हा और पन्ना, ये दो राष्ट्रीय उद्यान हैं कहाँ पर? मध्य प्रदेश के अंदर। और मेरे प्यारे साथियों, नर्मदा नदी के किनारे एक शहर स्थित है जिसका नाम है जबलपुर। क्या नाम है? जबलपुर। और याद रखना, मध्य प्रदेश की जो हाई कोर्ट है दोस्तों वो जबलपुर है। मध्य प्रदेश की राजधानी तो भोपाल है। क्या है? भोपाल है, लेकिन जो हाई कोर्ट है वो जबलपुर है। याद रखना, अच्छा क्वेश्चन है। और ये किस नदी के किनारे है? ये नर्मदा नदी के किनारे है। किसके किनारे है? नर्मदा नदी के किनारे है। और आपको पता है मध्य प्रदेश के अंदर मामा की वापसी हो चुकी है। शिवराज भाई साहब के साथ आ चुके हैं कौन? महाराज आ चुके हैं और कमल की सरकार गिर चुकी है। और दोस्तों कमल पार्टी की सरकार आ चुकी है। तो शिवराज सिंह चौहान मध्य प्रदेश के चौथी बार मुख्यमंत्री की शपथ लेने वाले पहले मुख्यमंत्री बन चुके हैं। तो कैलाश जोशी पहले गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री हैं और शिवराज सिंह चौहान पहले चार बार मुख्यमंत्री की शपथ लेने वाले मध्य प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री हैं। आइए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों इस सवाल में एक नाम आया है उत्तर प्रदेश। कौन आया है? उत्तर प्रदेश। और जैसे ही उत्तर प्रदेश आता है तो एक नाम सामने आता है, वो है रामायण के लक्ष्मण योगी आदित्यनाथ। कौन है? योगी आदित्यनाथ। और मेरे दोस्तों कल उन्होंने एक नामकरण किया था और ये क्लास क्या गजब की क्लास है जो मैंने आपके कमेंट्स देखे दोस्तों, सब कमेंट्स के अंदर सब पकड़ कर बैठ चुके हैं। किसको? ओबामा को पकड़ कर बैठ चुके हैं। और अब ओबामा का नाम क्या हो चुका है? सुदामा हो चुका है। और मेरे दोस्तों ये सुदामा ऐसा लगता है ना जैसे आपके घर के बगल में ही रहता हो। यही तो उद्देश्य है कि जो अंतर्राष्ट्रीय जो दोस्तों करंट अफेयर्स है उसको आपकी घर की करंट अफेयर्स बना दूं और जिससे उसमें आपको अपनापन लगे और ये अपनापन सीधा दिल के अंदर उतरता है। तो दोस्तों ओबामा हो चुके हैं क्या? सुदामा। और डोनाल्ड ट्रंप तो आपको पता है पहले ही पेट्रोल पंप हो चुके हैं और आपके घर के पड़ोस में रहते हैं कौन? भूरियो। कौन रहते हैं? भूरियो रहते हैं। और रिंकिया के पापा थोड़ा दूर हैं दोस्तों। सपना चौधरी आपके मोबाइल में आ ही रही है। तो आइए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात की तरफ। देखिए क्वेश्चन नंबर सात थोड़ा अच्छा सवाल है और अनछुआ रह चुका है दोस्तों, ये छुआ नहीं गया कहां पर? करंट अफेयर्स के सवाल के अंदर। हाल ही में जोगिंदर सिंह सैनी का निधन हो गया, इनका संबंध किस क्षेत्र से है? जोगिंदर सिंह सैनी। मेरे प्यारे साथियों, इनका संबंध है एथलेटिक्स कोच। ये क्या है? एक एथलेटिक्स कोच थे भारत के जाने माने, याद रखना भारत के जाने माने एथलेटिक्स कोच हैं जोगिंदर सिंह सैनी, जिनका हाल ही में निधन हो गया। इनका जन्म कहाँ हुआ है? तो इनका जन्म हुआ है उड़ता पंजाब में। कहाँ पर हुआ है? उड़ता पंजाब में। और भारत के अंदर टोटल कर्फ्यू लगाने वाला पहला राज्य था पंजाब। कौन था? पंजाब थे। और जहां पर बाबू को क्या किया जा रहा है? बाबू लाल किया जा रहा है। इसलिए दोस्तों पंजाब में सैनिटाइजर के बाद जो बाम है, झंडू बाम, वो भी क्या हो चुकी है? महंगी हो चुकी है। अब देखिए अगला सवाल। अगला सवाल है कि जोगिंदर सिंह सैनी जो हैं, क्या इन्हें कोई अवार्ड मिला है? हाँ मेरे प्यारे साथियों, 1997 में, कब? 1997 में इन्हें दिया गया द्रोणाचार्य अवार्ड। कौन सा अवार्ड मिलता है? द्रोणाचार्य अवार्ड। और मेरे प्यारे साथियों, ये किसी कोच को मिलने वाला सर्वोच्च सम्मान है। कौन सा? द्रोणाचार्य अवार्ड। और द्रोणाचार्य ने जो गलती की थी दोस्तों, वो मैं नहीं करूंगा, एकलव्य से अंगूठा मांगने का। आप सभी मेरे एकलव्य हो और एकलव्य दोस्तों, मुझे पूरा भरोसा है आप सभी के ऊपर, तभी तो मैं कहता हूँ कि दिल से दिल तक की क्लास हमेशा जारी रहेगी और इसका एकमात्र उद्देश्य होगा आपकी सफलता। तो तैयार हो जाइए दोस्तों, इस सफलता के महापर्व में जुड़िए, अपने दोस्तों को जोड़िए, ज़रूरतमंदों को जोड़िए। और मेरे दोस्तों जो निराश हैं उन्हें एक बार फूल पत्ती वाली क्लास में लाइए। मैं आपसे वादा करता हूं दोस्तों कि आपको जो पुण्य प्राप्त होगा वो आपको खुद झलकेगा आपके एग्जाम के अंदर। आइए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ। हाल ही में होस्नी मुबारक का निधन हो गया है, इनका संबंध किस राष्ट्र से है? तो मेरे प्यारे साथियों, होस्नी मुबारक, आपको पता है हुस्न मुबारक नहीं दोस्तों, होस्नी मुबारक है। क्या नाम है? होस्नी मुबारक है। और ये मिस्र देश के हैं। किसके हैं ये? मिस्र देश के। याद है आपको, यूनान रोम मिस्र मिट गए, जहां से कुछ बात है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी। मेरे दोस्तों, ये भारत है जो सिकंदर को भी हराएगा, कोविड नाइन्टीन को भी हराएगा और परीक्षा हारेगी, स्टूडेंट जीतेगा। आइए बात करते हैं होस्नी मुबारक के बारे में। ये भाई साहब लगभग तीस वर्ष तक क्या रहे थे? तीस वर्ष तक राष्ट्रपति रहे थे। कहाँ के? मिस्र के राष्ट्रपति रहे थे लगभग तीस वर्ष तक। फिर इन्हें पद से हटाया गया और दोस्तों हाल ही में इनकी क्या हो गई है? इनका निधन हो गया है। अब आप पूछोगे कि सर ये मिस्र क्या है? तो मेरे प्यारे साथियों, इंग्लिश वालों इसे इजिप्त कहते हैं। क्या कहते हैं? इजिप्त कहते हैं इसे इंग्लिश के अंदर। और इसकी जो राजधानी है मेरे प्यारे साथियों, हिंदी में कहते हैं काहिरा। क्या कहते हैं? काहिरा कहते हैं। और इंग्लिश में कहते हैं इसे कैरो। क्या बोलते हैं? कैरो। तो ये सभी एक नाम है, कंफ्यूज नहीं होना है। अगर आपसे पूछे मिस्र, तो यही क्या है, इजिप्त है और इसकी राजधानी है काहिरा या फिर कैरो। और मिस्र को दोस्तों ध्यान रखना, नील नदी का वरदान किसे कहते हैं? नील नदी का वरदान कहते हैं मेरे प्यारे साथियों मिस्र को। अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ से नदी बहती है जो कि विश्व की सबसे लंबी नदी है, नाइल रिवर, जिसे हिंदी में नील नदी कहते हैं। और इस नील नदी का वरदान तो बून ऑफ नाइल रिवर कौन है? वो है दोस्तों इजिप्त, मिस्र है मी नील नदी का वरदान। तो अच्छा क्वेश्चन है, अच्छे से याद रखना है मेरे साथियों। और मलेशिया तो आप जानते ही हो, मलेशिया के बारे में मैंने आपको बताया है कि मलेशिया में मोइनुद्दीन यासिन आ चुके हैं और महातिर मोहम्मद हट चुके हैं। और दोस्तों महातिर मोहम्मद के भारत के साथ संबंध अच्छे नहीं थे, इसलिए हमें जो मलेशिया से जो आयात कर रहे थे हम पाम तेल का, वो हमने रोक दिया था। रिफाइंड तेल जो है दोस्तों वो हमने रोक दिया था, कहाँ से? मलेशिया से मंगवाने के लिए। अब देखिए ये आठ सवाल दोस्तों जल्दी से एक बार क्या कीजिए, अपना रिवीजन कर लीजिए, जिससे ये सवाल आपके सीधे क्या हो, दिल के अंदर फिक्स हो जाएं। हाल ही में किस पूर्व नौसेना प्रमुख का निधन हो गया? तो वह है सुशील कुमार का। अगला क्वेश्चन, पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त का निधन हुआ है, वो है टी एन सेशन भाई साहब। अगला 6 जनवरी 2020 को लोकपाल से इस्तीफा देने वाले न्यायाधीश थे भोंसले भाई साहब थे। अगला 26 नवंबर 2019 को सुधीर धर का निधन हो गया, ये कार्टूनिस्ट हैं और विश्व के सबसे बुजुर्ग प्रधानमंत्री महातिर मोहम्मद भाई साहब हैं। और कैलाश जोशी जिनका निधन हो गया, तो ये मध्य प्रदेश, हमारा प्यारा मध्य प्रदेश से हैं। जोगिंदर सिंह सैनी भाई साहब ध्यान रखना एथलेटिक्स कोच हैं। और होशनी मुबारक भाई साहब जो हैं उनका निधन हुआ है और ये कहाँ के, मिस्र के 30 वर्ष तक राष्ट्रपति रहे थे। अब देखते हैं दोस्तों कल का फूल पत्ती वाला सवाल, और ये कल का फूल पत्ती वाला सवाल गायत्री मंत्र का सवाल है। किसका है भाई लोगों? गायत्री मंत्र का सवाल है। भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो याद रखना भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान था जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। कौन सा? जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। और याद रखना इसी को बोलते हैं हेली नेशनल पार्क। क्या बोलते हैं? Hailey national park. और ये कहाँ पर स्थित है? हमारे प्यारे उत्तराखंड में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? उत्तराखंड के अंदर स्थित है। ये जो हेमिस राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों ये लद्दाख के अंदर है। कहाँ पर है? लद्दाख के अंदर है। दाचिंगम राष्ट्रीय उद्यान मेरे प्यारे साथियों जम्मू कश्मीर के अंदर है। और नामदफा राष्ट्रीय उद्यान ये है अरुणाचल प्रदेश के अंदर। ये चारों जो नेशनल पार्क हैं, मैं आपको वादा करता हूं दोस्तों नेशनल पार्क बहुत सारे हैं, लेकिन इनमें से जो चार नेशनल पार्क है हर एग्जाम के अंदर लगभग पूछे जाने वाले नेशनल पार्क ये चार ही हैं। तो मैं फिर कह रहा हूं आपसे, तैयारी कुछ इस प्रकार करो कि तैयारी का हर कदम आपको आपके लक्ष्य के पास लेकर जाए, भटकाए नहीं। मेरे साथियों आपको नॉलेज बहुत है यूट्यूब पर, हर चैनल पर कोई नया क्वेश्चन आपको तैयार खड़ा है, लेकिन आप सोच कर देखिए कि जो माइंड है वो छोटा सा दिमाग है हमारा, इस छोटे से दिमाग में क्या-क्या भरोगे, बच्चे की जान थोड़ी लेनी है दोस्तों। इसलिए क्या कीजिए, वो पढ़िए जो एग्जाम में आए, और वही है फूल पत्ती। क्या है दोस्तों? वही होती है फूल पत्ती वाला सवाल। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज का फूल पत्ती वाला सवाल क्या कह रहा है। हाल ही में दिल्ली विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी ने कितनी सीटों पर विजयी हासिल की? तो आम आदमी पार्टी ने A seventy two, B seventy five, C thirty four और डी सिक्सटी टू। अगर आप इसमें थोड़ा भी दिमाग लगाओगे तो आपको पता लग जाएगा कि इसका आंसर क्या है। ये क्वेश्चन जो है वो जीके का कम है और रीजनिंग का क्या है, ज़्यादा है। तो देखते हैं कौन-कौन इसमें दिमाग लगाएगा और मफलर मैन के बारे में कौन-कौन बताएगा। तो आपको क्या करना है, इसमें आपको दिल्ली विधानसभा के बारे में सब कुछ कमेंट्स बॉक्स के अंदर कमेंट करना है। और मेरे दोस्तों, ये जो क्लास है आप अधिक से अधिक लोगों को पहुंचाइएगा और जो ज़रूरतमंद है उसको सबसे पहले पहुंचानी है। और याद रखना, इस क्लास का एकमात्र उद्देश्य क्या है, सफलता की जंग जीतना। क्या करना, जो सफलता की जो जंग है इसे जीतना ही एकमात्र उद्देश्य है। हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, अपनी तैयारी को मजबूत करना, महिला, बच्चों और सैनिकों का सम्मान करना। मैं फिर मिलूंगा दोस्तों एक नए मैटर के साथ, एक नए जुनून के साथ। तब तक अपने चेहरे पर मुस्कान बनाए रखना। जय हिंद, thank you.